Hello everyone, welcome to my channel Shamsheri beauty hub. मैं हूं दरक्षा। आज मैं शेयर कर रही हूं एक Hair serum का review and full demo share करूंगी। ये प्रोडक्ट है BBLUNT का न्यू लॉन्च प्रोडक्ट है। आप देख सकते हो कुछ इस टाइप का ये प्रोडक्ट है। BBLUNT salon like hair instant shine hair serum for long lasting shine and frizz control ten Guna shinier hair. तो चलिए आज मैं आपके साथ इसको डिटेल में शेयर करूंगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करती हूँ। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इसका पैकिंग है। पैकिंग काफ़ी क्यूट सा दिखता है। ये ट्रैवल फ्रेंडली है, बिल्कुल भी प्रोडक्ट इसमें से लीक नहीं करता। तो काफ़ी अच्छा इसका पैकिंग लगा मुझे। BBLUNT salon like hair instant shine hair serum for long lasting shine and frizz control with rice and silk protein with shine tonic ten Guna shinier hair for up to seventy two hours. Seventy M L इसमें प्रोडक्ट मिलता है। तो इसका मैन्युफैक्चर है सात दो हज़ार तेईस का है। फोर नाइन नाइन इसकी एम आर पी है। ट्वेंटी फोर मंथ आपको यूज़ करने का डेट मिल जाता है, चौबीस मंथ। तो यहाँ पे पूरा डिटेल दिया हुआ है इस प्रोडक्ट का, यहाँ पे सारा कुछ मेंशन है, कैसे आपको यूज़ करना है सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। पूरा डिटेल इस पे बॉटल पे ही मिल जाता है आपको। इसका आउटर पैकेजिंग कुछ नहीं है, इसी टाइप का ये प्रोडक्ट आता है। तो काफ़ी अच्छा है ये। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का ये है, ट्यूब पैकेजिंग है इसका। तो इसको आप हल्का सा ऐसे प्रेस करेंगे तो निकलने लगता है प्रोडक्ट। और थोड़ा सा ना ऑयल टाइप से निकलता है। देखिए देखने में ना लगेगा कि थोड़ा सा ऑयल टाइप से है, काफ़ी सिल्की फील होता है इसको छूने में प्रोडक्ट को। तो इस टाइप का ये निकलता है, बहुत ही लाइट वेट है ये, हल्का सा भी आपको स्टिकी फील नहीं कराता है। तो चलिए अब मैं आपको हेयर पे अप्लाई कर कर दिखाती हूँ। अब देख सकते हैं अभी मैं हेयर वॉश कर कर आई हूँ, तुरंत ही शैम्पू कर कर आई हूँ। टॉवल ड्राई हेयर है मेरा, अभी थोड़ा भीगा ही है हेयर पे। तो इस टाइप से भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एक दो ड्रॉप लेना है। इसको यूज़ करने से पहले आप बॉटल को अच्छे से शेक कर दीजिएगा, थोड़ा सा हिला लीजिएगा इस टाइप से, और फिर इसको लेकर हाथ में थोड़ा सा रफ कर लीजिएगा। उसके बाद पूरे लेंथ में अप्लाई करना है। और इसे ना आप स्कैल्प पे अप्लाई नहीं करेंगे, सिर्फ आपको हेयर पे अप्लाई करना है। इस टाइप से पूरे हेयर पे अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। थोड़ा सा मसाज करते हुए अप्लाई कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा शाइन आता है। तो चलिए अब मैं इसको ड्राई होने देती हूँ। ड्राई होने के बाद आपसे मिलती हूँ। आप देख सकते हैं ड्राई होने के बाद कुछ इस टाइप का रिज़ल्ट आया है। तो मुझे इसका रिज़ल्ट अच्छा लगा। आज मैं ना सेम प्रोडक्ट यूज की हूँ, इसी का शैम्पू हेयर मास्क भी अप्लाई की हूँ। तो सेम यूज करने से ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट आता है। ऐसा नहीं है कि आप अदर शैम्पू भी यूज कर सकते हैं। इसको मैं यूज़ करने से पहले एक दो बार पहले भी यूज कर चुकी हूँ। तो उससे पहले मैं क्या दूसरे ब्रांड का शैम्पू यूज़ की थी, फिर मैं सीरम को अप्लाई की थी, तो भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिला था मुझे इसका।
बहुत ही अच्छा शाइन आ जाता है हेयर पे, सिल्कीपन फील होता है, हेयर बिल्कुल टैंगल फ्री रहता है, तो काफ़ी अच्छा इससे फील होता है। जैसा इसमें मेंशन है, silky shiny hair frizzy control करता है। आपको दो दिन बाद भी आपके हेयर ना बिल्कुल ही रफ फिजी फील नहीं होते हैं। इसको अप्लाई करने के बाद शाइन काफ़ी अच्छा रहता है हेयर पे, तो मुझे इसका रिज़ल्ट अच्छा लगा यूज़ करने के बाद। इस सीरम की टेक्सचर की बात करूँ तो काफ़ी लाइट वेट है, स्टिकीनेस बिल्कुल भी नहीं है इसमें, काफ़ी अच्छा लगता है इसको अप्लाई करने के बाद। आप इसे ड्राई हेयर पे भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा फिजी फील हो रहा है तो थोड़ा सा लेकर अप्लाई कर लीजिए, फिर कॉम कर लीजिए, काफ़ी अच्छा कर देता है हेयर को। तो मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा लगता है। ये ऑल hair types के लिए, अगर आपका हेयर बहुत ही रफ़ है, फिजी है तो आप इसे ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छा सिल्की शाइनी हेयर कर देता है। अगर सेम प्रोडक्ट यूज करेंगे तो बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। अगर आप सेम नहीं भी यूज करना चाहते हैं तो सीरम सिर्फ ट्राई कर सकते हैं। सीरम काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। ये बहुत ही स्ट्रेट फील होता है हेयर। तो इस सीरम के रिज़ल्ट की बात करूँ तो रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है प्रोडक्ट का। मुझे इस ब्रांड का प्रोडक्ट सूट भी करता है, तो मुझे काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट मिला है। मैं आप लोगों को भी सजेस्ट करूँगी, आप भी इसे ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। फ्रेंड्स, यही है मेरा आज का वीडियो। आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आप लोगों को कुछ भी पूछना हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा, तो like share subscribe to my channel. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.